दक्टर मोहंद राव भागवाग जी आदर्णिय प्रधान मंत्री जी उत्तर प्रदेश के आदर्णिय मुख्य मंत्री जी आदर्णिय राज्यपाल महोदेया देश के आज विद्यमान सभी पंथ संप्रदायों का प्रतिनी जित्व करने वाले हमारे संत रुशी आचार्य गण और समाज के सब स्तरों का प्रतिनी जित्व करने वाले निमंत्रीत महानुभाव आज का आनंद शब्दों में वरणा राती थे और उसके वरणन करने का प्रयास इसके पहले के वक्तवयों में अच्छा हो गया है ये भी बता दिया गया है और हम जानते भी है कि आज अयोध्या में रामलला के साथ भारत का स्वल लवट के आया है और संपूर्ण विश्व को त्रासदी से राहत देने वाला एक नया भारत खड़ा होके रहेगा इसका प्रतीक आज का कारिक्रम बन गया है ऐसे समय में आपके उत्सा का आपके आनंद का वरणन कोई नहीं कर सकता हम यहाँ पर अनुगो कर रहे है पूर्ण देश में यहीं वाता वरण है छोटे छोटे मंदिर के सामने दूर दर्शन पर इस कारिक्रम को सुनने वाले हमारे समाज के करोडो बंदू वहाँ पहुच ना पाए ऐसे घरगर के हमारे नागरिक संजन माता वगिनी सब भाव युव हो रहे सब में आनंदा है सब में उत्सा है और ऐसे समय में जोश की बातों में थोड़ी सी होश की बात करने का काम मुझे ही दिया जाता है आज हमने सुना कि इस प्राण प्रतिष्ठा महुत्सों में प्रदारने के पूर्व प्रदान मंत्री जी ने कठोर्व रत रखा जितना कठोर्व रत रखने को कहा था उससे कई गुना अधिक कठोर्व रताचरण उन्होंने किया मेरे पुराना उनसे परिचे है मैं जानता हूँ वो तपस्वी है परंतु वो अकेले तब कर रहे हम क्या करेंगे अयोध्या में रामलला आये अयोध्या से बाहर क्यों गये थे रामायन में क्यों गये थे बाहर तो अयोध्या में कला हुआ अयोध्या उस पुरी का नाम है जिसमें कोई द्वन्द्व नहीं जिसमें कोई कला नहीं जिसमें कोई दिविदा नहीं वो हुआ 14 वर्ष वर्वास में गए वो सब ठीक होने के बाद दुनिया के कलव को मिटा के वापिस आए आज राम लेला वापस फिर से आए है पास्तो साल के बाद जिनके त्याग तपस्या प्रयासों से ये सोने का दिन आज हम देख रहे उनका समरन प्रान प्रतिष्ठा के संकल्प में हम लोगों ने कहा आपने सुना होगा समरन किया उनकी तपस्या को, उनके त्याग को, उनके परिश्रम को शत भार सहस्तर भार कोटी भार लमन है राम लेला के यहां इस युग में आज के दिन फिर वापस आने का इतियास जो जो श्रवन करेगा वो राष्ट्र के लिए कर्मप्रवन होगा और उसके राष्ट्र का सब दुखदैन्य हरन होगा ऐसे इस इतियास का सामर्थ है परण्तु उसमें हमारे लिए कर्तव्यका आदेश भी है प्रधान मंत्री जी ने तब किया अब हमको भेत तब करना है अब जय आने वाला है वो कैसा था डई ही का दैवी का भौति का तापा राम राज नहीं कहुई बापा सब नरक रही परस्पर प्रीती चलही स्वधर्म निरत शुति नीती सब निर्दंभ धर्म रत पुनी नर्व अरु नारी चतुर सब गुनी सब गुनग्य पंडित सब ग्यानी सब कृतद्य नहीं कपट सयानी राम राज्य के सामान्य नागरीकों का जो वरणन है हम भी इस गवरों में भारत वर्षकी संताने हैं कोटी कोटी कंठ उसका जैगान करने वाले हमरे हैं हमको इस प्रकार के विवार को रखने का तब आचरन करना पड़ेगा हमको भी सारे कला को विदाई देनी पड़ेगी छोटे छोटे परस्पर मत रहते हैं छोटे छोटे विवाद रहते हैं उसको लेकर लड़ाई कर लेकि आदा छोड़ेनी पड़ेगी आखिर है क्या ये बात बताईए वो सामान्य नागरीक कैसे थे निर्दंभ बाते करने वाले नहीं और बाते करके उसका अंकार पालने वाले नहीं थे काम करते थे अचरन करते थे और अंकार नहीं था ऐसे वो थे और धर्म रत थे याने क्या थे इस पर कठिन बाशा में प्रवचन बहुत लंबा हो सकता है लिकिन थोड़े में धर्म के जो चार मूल्य जिनकी चोखट पर धर्म है ऐसा श्रीमत भागवत में बताया है सत्य करुणा शुचिता तपस उसका आज हमारे लिए युगानुकूल आचरण क्या है तो सत्य कहता है कि सब घटों में राम है ब्रह्मा सत्य है वही सर्वत्र है तो हमको ये जानकर आपस में समनवै से चलना होगा क्योंकि हम चलते हैं सब के लिए चलते हैं सब हमारे हैं इसलिए हम चल पाते हैं और इसलिए आपस में समनवै रखकर व्यवार करना ये धर्म का पहला जो पहरे सत्य उसका अचरण है करुणा दूसरा कदम है उसका अचरण है सेवा और परोपकार सरकार की कई योजनाए गरिबों को रहत दे रही सब हो रहा है लेकिन हमारा वे करता है यह सब समाज बांदों हमारे अपने बंदु है तो जहां हमको दुख्ध दिखता है पिड़ा दिखती है वहां हम दोड़ जाए सिवा करें दोनों हाथों से कमाए अपने लिए न्यूनतम आवश्चक रखकर बाकी सारा वापस दे सिवा और परोपकार के माध्यम से यह करुणा का अर्थ आज है शुचिता पर चलना है यहने पवित्रता होनी चाहिए पवित्रता के लिए सायम चाहिए अपने को रोकना है सब अपनी इच्छा है सब अपने मत सब अपनी बाते ठीक होंगी ही ऐसा नहीं और होगी तो भी अन्यों के भी मत है अन्यों की भी इच्छा है है और इसलिए अपने आपको सायम में रखते है तो सारी पृत्वी सब मानवों को जीवित रखेगी कांधी जी कहते थे और था इनफ फॉर एवरिवन्स नीड पट इट कैनाट साइटिश्पाई एवरिवन्स ग्रीड तो लोब नहीं करना सायम में रहना और अनुशासन का पालन करना अपने जीवन में अनुशासित रहना अपने कुटुम्ब में अनुशासन रहना अपने समाज में अनुशासन रहना सामाजिक जीवन में नागरिक अनुशासन का पालन करना भगिनी निवेदिता कहती थी कि स्वतंत्र देश में नागरिक समेदना रखना और नागरिक अनुशासन का पालन करना यही देशभक्ति का रूप है इससे जीवन में पवित्रता आती है और तपस का तो मूर्तिमान उदारण आपके सामने आज दिया गया व्यक्तिकत तपस तो हम करेंगे सामुहिक तपस क्या है संगच्छद्वम हम साथ चलेंगे बोलेंगे आपस में उसमें से एक सामतिका संवाद निकालेंगे एक कही भाषा बोलेंगे वो वानी मन मचन कर्म समन्वित होगा और मिलके चलेंगे अपने जैश को विश्व गुरु बनाएंगे यह तपस हम सब को करना है पासो वर्षों तक अनेक पीडियों ने लग कर परिश्रम करके प्राणों का बलिजान देके खून पसीना बहा कर आज ये आनंद का दिन सारे राष्ट्र को उपलबद करा जिया उन सब के प्रति हमारे मन में कृतगे का है मैं यहां बैठता हूँ तो मेरे मन में विचार आता है कि मुझे बिठाया मैंने क्या किया वो तो जो उन्होंने किया उसका प्रतिनी दी भी मुझे बनाया गया है उस प्रतिनी दी के नाते मैं ये अवदान स्विकार करता हूँ और उनी को अरपन करता हूँ परन्तु उनका ये वरत हमको आगे लेके जाना है जिस धर्मस्थापना विश्व में करने के लिए राम का उतार हुआ था उस धर्मस्थापना को अनुकूल स्थिति अपने आचरण में अपने जेश में उत्पन करना ये अपना करतव्य बनता है राम लला आये है हमारे मन को अलादित करने के लिए उत्था ही करने के लिए प्रेणा देने के लिए साथ साथ इस करतव्य की याद दिलाकर उसमें कृति प्रवन करने के लिए आये है उनका आदे सर पे लेके हम यहां से जाए सब लोग तो यहां आ नहीं सके लेकिन वो सुन रहे है देख रहे है अभी इस इक्षन से इस व्रत का पालन हम करेंगे तो मंदिर निर्मान पूरे होते होते विश्वगुरु भारत का निर्मान भी पूरा हो जाएगा इतनी क्षमता हम सब की है इसका मैं एक बार स्मरण देता हूँ आप सब को धन्यवाद देता हूँ और मेरे चार शब्द समावत कर रहा हूँ भारत के